Hello बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। UP police assistant operator, head operator और कर्मशाला कर्मचारी, जिसके लिए फरवरी 2022 में आवेदन की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट की गई थी, उसके बाद में आज तक आप लोग उसके एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे हैं। फॉर्म को भरे हुए भी लगभग एक साल जो है वो कंप्लीट होने वाली है। ऐसे में क्या भर्ती बोर्ड की तैयारी है इस एग्ज़ाम को लेकर, अभी संभावना कितनी बनती है, और आप लोगों ने जो बहुत ही ज़्यादा कमेंट करके ये पूछा है कि सर ये जो असिस्टेंट ऑपरेटर, हेड ऑपरेटर और कर्मशाला कर्मचारी वाला जो एग्ज़ाम है जो कि ऑनलाइन होगा वो कब तक कराया जा सकता है, किस प्रकार की संभावना इस एग्ज़ाम से रिलेटेड बनती है, कौन-कौन से सब्जेक्ट इसमें पूछे जा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं थोड़ा सा सब्जेक्ट के बारे में एक्सप्लेन कर देता हूं। ये जो आपका पेपर होगा, एग्ज़ाम जो होगा वो लगभग डेढ़ सौ मिनट के आसपास, यानी कि आप लोगों का समय 2.5 आवर्स यानी ढाई घंटे का समय होगा। अगर मिनट में हम लोग कंक्लूजन करें तो लगभग डेढ़ सौ मिनट के आसपास, जिसमें आप लोगों से हिंदी से 100 अंक पूछे जाएंगे, जीके जीएस इससे जीके और जीएस यानी जनरल साइंस, इससे ओवरऑल मिलाकर 100 अंक का पेपर बनेगा। मैथ से 100 अंक, वहीं रीजनिंग से भी लगभग 100 अंक ही बनेंगे, ठीक है ना। हो सकता है एग्जाम आप लोगों को 160 सवाल के आसपास देखने के लिए मिले, जैसा यूपीएसआई में देखने के लिए मिलता है, क्योंकि यूपीएसआई का जो एग्जाम है वो लगभग दोस्तों 400 अंक का होता है, 400 अंक का, और उसमें लगभग 160 सवाल होते हैं, पर क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का होता है। अगर उस हिसाब को देखें हम तो ये कह सकते हैं इसमें कि 160 के आसपास ही सवाल आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। समय अच्छा है, इसमें साइंस से न्यूमेरिकल जो है वो पूछे जाते हैं, साइंस से नॉर्मल क्वेश्चन जो है वो भी पूछे जाते हैं। साइंस का वर्चस्व यहाँ पर बहुत ही ज्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है ना। एग्जाम कब होगा, संभावना कब बनती है, देखिए बेकार में आप लोगों को बहलाने फुसलाने या बहकाने वाली बात हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से कतई नहीं की जाती है। अभी इसके एग्जाम की आप लोग जनवरी में कोई संभावना मत मानिए, बिल्कुल जनवरी में एग्जाम की कोई संभावना नहीं बनती, क्योंकि इसका जब भी एग्जाम होगा पंद्रह दिन पहले कोई सूचना ऑफिशियली आ जाएगी। अभी कोई ऑफिशियल अनाउंस इसके एग्जाम को लेकर हुआ नहीं है, तो हम लोग कैसे कह सकते हैं कि ये एग्जाम हो जाएगा। अभी जनवरी में संभावना ना के बराबर है, ठीक ना। और इसका जो एग्जाम है वो फरवरी मार्च में जाकर बनता है, फरवरी मार्च, क्योंकि अब आप लोगों को एक चीज और याद रखनी है कि यूपी में जो चुनाव है 2024 के, उसके मुहाने पर इस भर्ती को ले जाया जाएगा, जहां तक मुझे उम्मीद है। दूसरी चीज, यूपी में जो टेंथ लेवल के और ट्वेल्थ लेवल के एग्जाम हैं तो वो भी शुरू होने वाले हैं, उसके बाद कहीं जाकर ये एग्जाम कराया जाएगा। ये अभी सुनने में अजीब लग रहा है, लेकिन जब इसके बारे में हकीकत तथ्य निकल के सामने आएगा और कही हुई बात बिल्कुल फिक्स साबित हो जाएगी, तब आप लोगों को विश्वास हो जाएगा। फला यूट्यूब चैनल देखा था, उसने ये बताया था, बिल्कुल करेक्ट निकला ये बात, ठीक है ना। तो अभी संभावना ना के बराबर है, ठीक है ना। संभावना कब प्रबल बनती है इसके एग्जाम की? फरवरी मार्च में जाकर कोई संभावना इसके एग्जाम की बनेगी। उससे पहले क्यों नहीं बनती? उससे पहले इसलिए नहीं बनती क्योंकि सरकार ने अभी एक अखबार में एक खबर डाली थी जिसमें सरकार ने यह कबूला था हमारे पास में भी ट्रेनिंग सेंटर का अभाव है, सबसे पहले हम ये VACENCY कराएंगे, सबसे पहले हम वो VACENCY कराएंगे, जिसमें ये असिस्टेंट ऑपरेटर वाली पोस्ट भी शामिल थी। तेरह सौ चौहत्तर असिस्टेंट, अ, अ, मतलब असिस्टेंट ऑपरेटर के पोस्ट है, नौ के आसपास, नौ सौ के आसपास हेड ऑपरेटर, एक सौ बीस कर्मशाला कर्मचारी की पोस्ट है। और एग्जाम जो होगा वो आपका इस फॉर्म में होने की पूरी पूरी उम्मीद है। नेगेटिव मार्किंग क्या इसमें है? तो देखिए नेगेटिव मार्किंग इसमें जहां तक मुझे उम्मीद है, जहां तक मुझे पता है कि नेगेटिव मार्किंग इस एग्जाम में नहीं होती है। यूपीएसआई के एग्जाम में जैसे नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ऐसे ही इसमें भी नहीं होती है। तो आप लोग कट ऑफ कहां देखते हैं इसकी, क्योंकि मैंने थंबनेल में कट ऑफ को भी शामिल किया है। आप कोशिश करिएगा इसकी जो कट ऑफ चार सौ नंबर में से घूमेगी वो लगभग तीन सौ दस प्लस घूमेगी जनरल कैंडिडेट, तीन सौ दस प्लस आप लोग ये अपने जहन में लेकर चलिएगा। यूपीएसआई की फाइनल कट ऑफ तीन सौ सोलह नंबर पे गई है, इससे ज्यादा थोड़ा सा पॉइंट और ऊपर है। तो आप लोग अपनी असिस्टेंट ऑपरेटर वाली का भी कम से कम तीन सौ दस के आसपास मान के चलिएगा, ठीक है ना, मान के चलिएगा कि तीन सौ दस, इससे ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन कम जाने के चांस बहुत ही कम रहेंगे। और कट ऑफ के बारे में बिल्कुल सटीक आंकड़े तब निकल के आते हैं जब ये एग्जाम जो है वो करा लिया जाता है, एग्जाम का पता चल जाता है कि एग्जाम का मोड किस टाइप से आ रहा है। फिलहाल यही इंफॉर्मेशन है। एग्जाम फरवरी मार्च में जाकर कोई संभावना बनती है, जनवरी में कोई संभावना इसके एग्जाम की नहीं है। और कोई यूट्यूब चैनल वाला बता रहा है तो देखिए भाई उसकी अपनी कोई मतलब जैक जुगाड़ हो सकता है, उसने कहीं से कोई चीज हासिल कर ली होगी, ठीक ना, इसके बारे में इंफॉर्मेशन हासिल कर ली होगी तब वो बता रहा है। देखिए मेरे पास फिलहाल बताने के लिए कुछ नहीं है, यही है। और आप लोगों ने कम से कम सौ से ज्यादा कमेंट रखे हैं, इसलिए सामने आकर बताया है, ठीक है ना। प्रत्येक को बारी बारी से नहीं बता सकते हुए प्रत्येक के कमेंट का रिप्लाई नहीं मिल सकता है, ठीक है ना। तो इसलिए एक video personally UP police head operator, assistant operator और कर्मशाला कर्मचारी के एग्जाम पर, आ, डाली है हमने। syllabus क्या कहता है, syllabus के बारे में हम बहुत जल्द आप लोगों को सूचित करेंगे कि इसके syllabus में आखिरी समय में आप लोगों को क्या-क्या पढ़ के जाना होता है, ठीक है ना। तो कोशिश करिएगा कि अच्छे से इसके बारे में और स्टडी कर ली जाए। एग्जाम भले ही जनवरी में ना हो, मार्च में होगा, मार्च में ना हो अप्रैल में होगा, लेकिन एग्जाम तो इसका होगा। और जहां तक मुझे उम्मीद है कि पांचवें महीना से पहले पहले इसका एग्जाम आप लोगों को दे, देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है ना। पांचवें महीना जब कतई हद होगी तब की बात बता रहा हूं, लेकिन मार्च में संभावना ज्यादा प्रबल बनती है इसके एग्जाम की। जनवरी में कोई संभावना नहीं है, क्योंकि अगर जनवरी में एग्जाम होता तो अब तक सूचना आ गई होती, सूचना आने के पंद्रह दिन बाद कहीं जाके एग्जाम ये शुरू होगा, ठीक है भैया। तो यही अपडेट थी मेरे पास में बताने के लिए। फिलहाल जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक कर दें वीडियो को। जय हिंद, वंदे मातरम।